जय जिनेन्द्र बच्चों, आप सब मंदिर जाते हो ना? वहाँ पर आप कौन कौन से भगवान की प्रतिमा के दर्शन करते हो और अर्घ चढ़ाते हो? हम्म जो मंदिर हमारे घर के पास है, वहाँ पर तो विराजित है महावीर भगवान, पार्श्वनाथ भगवान और चंदा प्रभु भगवान। तो आपके मंदिर में कौन से भगवान की प्रतिमा है? आपको पता है, ये सब प्रतिमाएँ मोस्टली तीर्थंकर भगवान की होती हैं। तीर्थंकर तीर्थंकर वो होते हैं जिनकी लाइफ में फाइव स्पेशल सेलिब्रेशंस होते हैं और जो हमें धर्म का उपदेश देते हैं। Who teach us all good things about how to live our life. Do you all like celebrations like Diwali, Holi, Mahavir Jayanti etcetera? है ना? We all celebrate these festivals because of special reasons. उसी तरह से तीर्थंकर भगवान की पूरी लाइफ में they have five grand celebrations. In celebrations को कल्याणक कहते हैं। तो ये फाइव ग्रैंड सेलिब्रेशंस या कल्याणक कौन कौन से होते हैं पता है? सबसे पहला होता है गर्भ कल्याणक, जब भगवान की सोल स्वर्ग से चहकर माता के गर्भ में आती है। दूसरा होता है जन्म कल्याणक, जब भगवान बॉर्न होते हैं। तीसरा होता है तप कल्याणक, जब तीर्थंकर भगवान अपनी पूरी किंगडम और वेल्थ छोड़कर दीक्षा लेते हैं। चौथा होता है ज्ञान कल्याणक, जब भगवान को इनफाइनाइट नॉलेज मिल जाती है पूरे यूनिवर्स के बारे में। और पांचवा होता है मोक्ष कल्याणक, जब भगवान के सारे बैड और गुड कर्म खत्म हो जाते हैं और उनकी सोल अपनी बॉडी छोड़कर प्योर सिद्ध बन जाती है। तीर्थंकर भगवान की लाइफ के इन फाइव मोस्ट इंपॉर्टेंट इवेंट्स को स्वर्ग के देवलोक भी आकर सेलिब्रेट करते हैं। अच्छा, ऐसा क्या स्पेशल होता है तीर्थंकर भगवान के बारे में कि जो उनके लिए इतनी ह्यूज सेलिब्रेशंस की जाती हैं? सोचो सोचो। तीर्थंकर भगवान ने कभी बहुत पहले अच्छी अच्छी प्योर ऑस्पिशियस मतलब शुभ भावनाएँ भाई होती हैं, मतलब अपने मन में सोचा होता है कि यूनिवर्स के सब जीवों का कल्याण हो, सब जीव सुखी रहें। अगर हम भी ऐसे अच्छे अच्छे थॉट्स रखें, not just for our friends and family but towards every single जीव और living being in this universe, किसी का भी कभी भी बुरा नहीं सोचें, तो हमें भी तीर्थंकर वाली लाइफ मिल सकती है।
अच्छा, तो we have total 24 Tirthankars in the current era. Adinath Bhagwan has been the first Tirthankar और सबसे लास्ट तीर्थंकर हुए थे महावीर भगवान। और we keep having 24 Tirthankars after regular intervals. अपने को सभी तीर्थंकर भगवान के नाम याद होने चाहिए। उनके नाम लेने से हमारा मन शांत हो जाता है। We can sing a nice prayer to remember it.
Rishabh Ajit संभव अभिनंदन, सुमति पद्म सुपार्श जिन राय, चंद्र पुष्प शीतल श्रेयांस नमि वासु पूज्य पूजित सुरराय। विमल अनंत धर्म जस उज्ज्वल, शांति कुंथु अर मल्ली मनाय, मुनि सुव्रत नमि नेमि पार्श्व प्रभु, वर्धमान पद पुष्प चढ़ाए।
हाँ, यू मस्ट हैव नोटिस्ड कि मंदिर जी में प्रतिमा के नीचे एक सिंबल बना होता है, जैसे कि स्नेक, लायन या हाफ मून। आपको पता है कि ये क्या है? ये साइन, जिसे हिंदी में चिन्ह भी बोलते हैं, ये हर तीर्थंकर भगवान का यूनिक होता है। तीर्थंकर भगवान का जब जन्म कल्याणक होता है ना, जब अभिषेक करते हुए सौधर्म इंद्र, मतलब जो देवों के किंग होते हैं, उनको तीर्थंकर बेबी के राइट फुट के ऊपर एक साइन दिख जाता है। तो जो भी साइन होता है वो उन तीर्थंकर भगवान का सिंबल बन जाता है, उनका चिन्ह बन जाता है और उसी चिन्ह से हम उनकी पहचान करते हैं। जैसे लायन चिन्ह है महावीर भगवान का और बैल है ऋषभनाथ भगवान का। Isn't it very interesting? चलो अब हम आपको अपने नेक्स्ट वीडियोस में इन पांचों कल्याणक, मतलब तीर्थंकर भगवान की लाइफ के इन फाइव ग्रैंड सेलिब्रेशंस के बारे में बताएंगे। आपको ऐसा लगेगा कि जैसे आप टाइम ट्रैवल करके बिल्कुल तीर्थंकर भगवान के पास ही पहुंच गए हो। चलोगे ना हमारे साथ? जय जिनेंद्र।